दौलत मूवी थी मेरी जिसमें मैं मन्शा कुरैला के साथ ही रो था ए काजल इन हाथों ने अतियार छोड़े हैं चिलाना नहीं भूले लाशे बचा दूगा लाशे और सबसे पहले अर्थी उसकी उठेगी जिसके सर पर सेहरा होगा एक बात याद रखना अगर आज के बाद किसी ने काजल की तरफ देखा तो समझ ले ना वो मर गया वो मर गया अज़ा आए ये बताएए कि आपने कितने ताली मासिल की है तो वो पहली मेरी मुवी थी जो के सारी वो थाईलैंड में शूट हुई है सालाम टो आएकों कोई तो जो दमर बाद लिकार लंग नवास्ता वास्ता सु पक्रिमत कि अज़ियम अकदर मनो, नंदा सरय और नाव परोग्राम शरीको मा शुलाकात सासो तर सनी देवर सरेको मा इसासो पेजयन दिलिंदी आता सो इकी नचे देपेजयन एक जानले फिलम के उंदी डरामा कत दो दिलिय Sorry इंडोर स्क्रिम भाने पामनी स्क्रिम भाने औली दैनी घूरी साथार सुपीक दिए अर तॉर्दो स्विक दें दूर्ओ खबरे तेरी अुर्दोर की खो आवberry इसी असलाम माले लायकूम्न चैसे में आफम्हें अलाम धेमालीकॉम्सी करें आफ ंंने मेरा औरिजनल नाम मुहमन नसीर और लोग मुझे सबसे पहले फिल्म की नक्रा गोरीदा सबसे पहले रिक्वेस्ट यह कि मैं फैसलाबाद में यूनिवरस्टी में पड़ता था तो जब मैंने शेव करवाई एक लिए तो मुझे दोस्तों में लड़कों ने का यारा आप तो सेम सनी देवल लग रहे हैं तो क्यों नहीं आप फिल्म ट्राइब करो फिल्म जाइन करो तो इसी शोग से मैं जब लहोर में आया हूं तो मुझे आते ही स्टूडियो में और इवरनीव सुडियो में मैं इनड़ा खाए तो शेर फिल्म्स ऑजी शेरा साभ जी अब्दरशीत साभ उनों ने मुझे देखा और उनों ने मुझे बीयू भूला लिया तो बुलाते ही उन्हों ने मेरा इंट्रिव्यू लिया जैसे आप थोड़ा सा इंटर्व्यू ले रहे हैं तो उन्होंने मुझे फिल्म के लिए उन्होंने मुझे मधू कर लिया तो वो मेरी पहली फिल्म थी नख्लाव उसके डिरेक्टर थे हमारे रीच डिरेक्टर इकबाल कश्मीरी साब अल्लाभाक उनको जन्नाद सी फर्माए पाकिसान फिल्म अडिस्ट्री के वो सिनियर डिरेक्टर थे तो वो पहली मेरी मुवी थी जो के सारी वो थाइलेंड में शूट हुई है जी वो पहली मेरी मुवी थी जिसमें मुझे बिग इदारा मिला बड़ा इदारा और क्रीम कास्ट थी सारी उसमें उसमें कौन थे उसमें थे जवेशेक साब फिर मैडम रीमा बाबर अली साब फिर क्या नाम है इसमाइल तारा साब बाबी जेबा शिनाज साब और शवकत चीमा साब तो यानि के बिग कास्ट थी उसमें तो इतने बड़े कास्ट के साथ काम करना मतलब तो बिलकुल नहीं थे तो मुश्किल नहीं था? मुझे इसलिए नहीं लगा कि मुझे सारी कास्ट ने बहुत प्यार किया सपोर्ट क्या उन्होंने? बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया कि नहा लड़का है और सेम सनी देवल दिख रहा है तो चुके हमारे पाकिस्तान में भी ऐसे टैलेंट को उजागर होना चाहिए तो सब ने मुझे बहुत ज्यादा स्पोर्ट किया जिसकी वज़ा से इन्शाला वो फिलम में मुझे मेरा रोल बहुत ज्यादा एप्लिशेट किया गया अचाँ उसके अलवा और मतलब जब वो फिलम ही तो काम्याग मुझे पता देजी तो उसके वार फिलम की आफर हुई या नहीं जी हाँ उसके बाद फिर मैंने तीन चार फिल्में की हैं दौलत मुवी थी मेरी जिसमें मैं मन्शा कुरैला के साथ ही रो था इंडियन मन्शा कुरैला इंडियन वो पाकिसान गॉर्मिंट ने फिल्म नी रिलीज होने दी लेकिन उसमें मैं मन्शा कुरैला के साथ ही रो उसक जीवा गुजर जी फिर मतलब मुख्टले पिर और भी फिल्में की तो अलहमदुल्ला आज अला का करम है कि थोड़ा बहुत फेम नाम है अल्ला का शुकर है तो आप जैसे लोगों के कौापरेट से आप जैसे लोगों के ताब उनसे इंशाला मजीद हम भी न करें अगर आप मतलब हमारे जो कुछान साफ यह मारे पाकिस्तानी फिल्म स्टार को इंडिया में बोट जा रकास्ट किया उनको आप फर हुई अगर अपको इसे तरह आप फर हुई तो क्या कहेंगे आप बात यह के फंकार जो होता है वो किसी एक जिले का एक मूलक का या किसी कंट्री का नहीं होता है फंकार पूरे वर्ड के लिए होता है तो अगर मुझे अच्छी आउफर आई तो पाकिस्तान फिलम अड़ेस्टी से अगर मुझे परमीशन मिली आपने शनीर्स डिरेक्टर से तो मैं जाओंगा ने तो इन्शालाव मैं पाकिस्तान से बहुत महबत करता हूं प तो उसके बाद यहीं फिलम अड़ेस्टी जरा आजकर डाउन है तो मेरी गोर्मीट से भी रिक्वेस्ट है कि फिलम अड़ेस्टी की तरफ जरा मतवज्व हों क्योंके पाकिस्तानी आटरस्ट जितने भी है इतना टैलेंट है पाकिस्तान में और दूसरी यह बात है कि यह फिलम होती है या ड्रामा टीवी होता है या स्टेज ड्रामा होता है यह एक मैसिज का जीरिया है तो गोर्मेंट को चाहिए कि अपनी सकाफत के लिए पूरे कंट्री में अपनी सकाफत को शो करवाने के लिए फिलम अड़ेस्टी का साथ दें ताकि फिलम अड़ेस्टी बहुत जरह सपोर्ट करती है लोकेशन देता है आर्मी जब या पुलीस पुलीस की जरूरत देख लेंगे पाकिसानी आर्टस्ट देख लें के जो भी कंट्री जिस कंट्री का आर्टस्ट रोग है वो कंट्री बजाते खुद अब हॉलिवड को देख लें उधर का आर्टस्ट इतना स्ट्राउंग है कि वो कंट्री उससे बढ़के स्ट्राउंग है इंडिया को देख लें उनके आर्टस्ट भी स्ट्राउंग है और भी मुलक आप देख लें कि सही है फिर आप तुर्की को देख लें तर्की में भी जो के पाकिस्तानी फनकारों का खास किया रखा जाए pub9 जूखनगाय तो रिक्वेस्ट ये के ज़रूरी को तरह मतवजों ता कि फिक पाकिसानी को द्वाइन दे क्योंकि सब आर्टरस्टों ने इम्रान खान साब को बड़े शोक से आगे लाए हैं तो उनको भी चाहिए कि आप फनकारों का खास क्या रखें आसनी वाई यह बताए कि फिल्म के अलावा और कुछ करते हैं कि नहीं जिने मैं आरड़ी यही करता हूं अगर फिल्म नहीं है तो टीवी टीवी नहीं तो फिर स्टेज तो पाकिसानी फिल्म डेस्टी मैं पहले भी कह चूंका कि बड़ी जवाल पजीर है तो इसी आस में लगे हुए कि अच्छा वक्त भी आएगा रूज भी आएगा यही दो बात मैं बता रहा हूं कि मतलब अभी फि अधाकार कौन सा है पाकिसानी पाकिस्तानी मेरे फेवरेट अधाकार शान साब है बहुत बड़े स्टार है माशाला मेरे ख्याल में इंडिया में भी उनके पाएगा कोई स्टार नहीं तो हमें उन पर फखर है के शान साब इस वेरी गूड आर्टिस्ट और इंडिया के सनी देवल साब से मैं मतासर हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे एक फेम दिया, एक नाम दिया, जी मैं जिदर जाता हूं तो लोग कहते हैं वो पाकिस्तानी सनी देवल जा रहा है, तो ये क्रेड़िट उनको ही जा रहा है, मैं जाहर है उनको बहुत ज्यादा लाइक करता हूं, पस प्रश्रत की है और माफी मांगी है, तो इसलिए मैं अब ज्यादा उन पर खूश हूं, क्योंकि उतने उनके परस्तार इंडिया में नहीं है, जितने पाकिस्तान में हैं, तो बकाइदा उन्होंने सोरी की पाकिस्तान से, पाकिस्तानी पब्लिक से, तो तब का वो मुझे ज पाकिस्तानी डारिक्टर में आपका कौन सा फिरुट है? पाकिस्तानी डारिक्टर इकबाल कश्मीरी साहब तो बचा रहे हैं, अब सेयद नूर साहब है, सेयद नूर साहब का एक फेम है माशालला पूरे वर्ल्ड में, पाकिस्तान के लावा दूसरी कंट्रीज भी उनको जानती हैं, तो मेरी भी ये शुरू से ही ख्वाहिश रही है, के सेयद नूर साहब मुझे काल करें, आचा, वो बुलाएं, आपको कास्ट का, आपको मतलब आफर करें फिल्म की, हाँ जी, वो मुझे कास्ट करें और फिल्म करवाएं, इन्शालला मैं उनके पूरा उतरूं इन्शालला मैं कर सकता हूँ, क्योंके 32 एर मुझे हो गया है, फिल्म अड़स्टी में, 32 एर मुझे मेरा एक्स्विरियंस है, पाकिस्दानी फिल्म है, मतलब अगर आपको जिस अरसनी देव, उनको टाइटल रोल देते हैं, अगर आपको वही टाइटल रोल दे दे, आप नेगटिव रोल था, मगर पबलिक की मैंने खुद हाल में से वाजे सुनी हैं, कि यार इस लड़के को सोलो हीरो आना चाहिए, तो मुझे यकीन है कि अगर मुझे कोई हीरो लेगा, तो इन्शालला मैं उनके पूरा उतरूँगा, अखिर मैं फबलिक को क्या मेसेज देना मतलब जो शोबिस के शोकीन है कि मैं हीरो बनना चाहता हूं, मैं यही कहना चाहता हूं कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार बनता है, तो मेहनत करने से, स्वगल करने से, इन्शालला बंदा अपनी मनजले मक्सूद पर पहुंच जाता है, तो कोई भी काम हो, फिल्म हो टीवी हो, स्टेज हो, इसके इलावा, जो भी इंजिनरिंग हो, कोई भी ऐसा काम है, जिसमें सची लगन, सची मेहनत, जो शौक से करे, मैं दिल से करे ये काम, दिल से करे, और अल्ला की कुर्ब हासल करे, अल्ला का कुर्ब हासल करे, और सची लगन से, सचे दिल से करे, तो इ चोटा सा डैलाउग सुनाना चाहता हूँ, अगर आपकी इजाज़त हो तो, यह मजदूर का हाथ है कातिया, लोहा पिगला कर उसका कार बदल देता है, यह ताकत खून पर सीने की कमाई हुई रोटी की है, मुझे किसी के टुकडों पे पलने की जरूरत नही, पिंजरे में आ आपको वो जीता है, जिसकी हडियों में पानी बरा होता है, अगर मर्द बनने का इतना ही शौक है, तो कुटों का सहारा लेना चोड़ दे कातिया, ओए, थेंक्यू, बहुत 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 जबादास, अकदर मौनो, दाओ सेनी भाई सेनी देवाल ची, पाकिसानी सेनी मेरे दोस्तों, मेरे भाईयों, यह मेरे भाईयों, बहुत अच्छे जो पुषावर से आए हुए, मेरी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को आप सक्सराइब कीजिए, और शेर कीजिए, और भरपूर पैयार कीजिए इस चैनल के साथ,